हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics बीएससी। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर Higher Mathematics पूछा जाता है तो मेरा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही helpful है। यहाँ जो आई टेब है, यहाँ पे जाके मेरे ग्रुप थ्योरी है, रियल एनालिसिस है, कॉम्प्लेक्स है, मॉडर्न है, then उसके बाद आप OD, PD and numerical analysis, इन सब के वीडियोस आप देख सकते हैं। इसमें लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आज मैं आपके सामने पढ़ाने वाला हूं Inner Product Space. इसमें Inner Product Space जो होता है ये कहीं ना कहीं Liner Algebra का ही पार्ट होता है, पर इसके लिए आपको vector space का कंसेप्ट समझना बहुत ही जरूरी है। तो यार vector space एक बार देख लेंगे तो ये आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। तो इसमें वो भी आप आई पे जाके देख सकते हैं। और उसमें Inner Product Space क्या होता है वो मैं आज आपके सामने यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो इसमें होता क्या है, कोई भी अगर हमारे पास vector space है और यहाँ पे एक प्रोडक्ट दे रखा होता है, लाइक एक हमारे पास ऑपरेशन दे रखा होता है, अगर वो ऑपरेशन कोई पर्टिकुलर दो से तीन प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करता है, मतलब फर्स्ट प्रॉपर्टी तो हमारे पास यहाँ पे होती है सिमेट्री वाली, है ना, मतलब कॉन्जुगेट सिमेट्री वाली होती है। सेकंड प्रॉपर्टी हमारे पास लीनियरिटी होती है और थर्ड प्रॉपर्टी हमारे पास यहाँ पे नॉन नेगेटिविटी वाली होती है। अगर हमारे पास vector space उन तीन पर्टिकुलर कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो वो हमारे पास उस ऑपरेशन के लिए वो Inner Product Space हो जाता है, राइट। तो यार वो मैं आपको आज समझाने वाला हूं और पूरा कंसेप्ट यहाँ पे बताने वाला हूं। सो इसमें देखिए, सो इसमें Inner Product Space को समझने से पहले थोड़ा सा मैं कॉम्प्लेक्स का आइडिया लेना पड़ेगा कि अगर हमारे पास कोई भी z complex number दे रहा है तो हम जानते हैं उसको ऐसा रिप्रेजेंट कर सकते हैं x प्लस आयोटा वाई। अगर मैं इसका कॉन्जुगेट लूं तो हम जानते हैं यार x माइनस आयोटा वाई होता है। कॉन्जुगेट का कॉन्जुगेट हम जानते हैं इसका कॉन्जुगेट वापस लेंगे तो यार ये हमारे पास x प्लस आयोटा हो जाएगा, मतलब वापस z के बराबर हो जाएगा। अगर हम जानते हैं यार ये कॉन्जुगेट दे रखा है और ये हमारे पास z है, अगर मैं इन दोनों का प्रोडक्ट करूं z z बार करूं तो यार ये हमारे पास आएगा x plus iota y into x minus iota y आएगा। और हम जानते हैं a plus b into a minus b होता है हमारे पास a square minus b square, तो यार ये x square minus iota square y square हो जाएगा। और हम जानते हैं आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है तो ये माइनस माइनस प्लस इसकी वैल्यू वाई स्क्वायर हो जाएगी। और इसमें हमारे पास ये जो वैल्यू होती है ये हमारे पास क्या होती है, मॉड जेड के बराबर होती है। आप इसको मॉड जेड मतलब इसको आप लिख सकते हैं यहाँ पे मॉड जेड का स्क्वायर या फिर मॉड जेड is equal to हमारे पास यहाँ पे under root of x square plus y square भी इसको आप लिख सकते हैं, राइट। तो यार यही प्रॉपर्टी आपके पास यहाँ पे जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये होती है। इसमें mod z one plus z two is less than equal to mod z one plus mod z two होता है, and z one plus z two का जो कॉन्जुगेट होता है उसको मॉड जेड मतलब जेड वन का कॉन्जुगेट प्लस जेड टू के कॉन्जुगेट के बराबर लिख सकते हैं। अब बात करेंगे सुन Inner Product के बारे में। सबसे पहले मैं आपको Inner Product बताऊंगा, फिर बात करूंगा Inner Product Space के बारे में। इसमें Inner Product हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, ये एक तरह का ऑपरेशन होता है और इसको हम vector space पर डिफाइन करते हैं, राइट। तो यार अगर हमारे पास कोई वीएफ vector space है जहां पर जो फील्ड है वो या तो कॉम्प्लेक्स नंबर का हो या फिर रियल नंबर का हो, है ना, उस पर ये Inner Product जो होता है ये डिफाइन होता है, मतलब ये हमारे पास एक ऑपरेशन डिफाइन होता है जिसको हम इस तरह से डिनोट करते हैं। सुन, इसको इस तरह से डिनोट किया जाता है, on V is a function V cross V to F. मतलब ये हमारे पास जो ऑपरेशन होता है, ये जो फंक्शन होता है, इसको इस तरह से लिखते हैं हम ऑपरेशन को, आ, इस तरह से इसको नोटेशन किया जाता है, ये V cross V to F जाता है। मतलब यहाँ पे अगर कोई भी दो एलिमेंट लें और इस पर ऑपरेशन लगाए तो वो क्या जाएगा, फील्ड में जाएगा। चाहे फील्ड यहाँ पे रियल नंबर का हो तो रियल में जाएगा, कॉम्प्लेक्स नंबर का है तो कॉम्प्लेक्स में जाएगा। पर यहाँ पे क्या होता है सुन, इसकी पर्टिकुलर कंडीशन होती है, अगर वो तीन कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो वो हमारे पास क्या होता है, इस vector space पे Inner Product होता है। अब मैं बताना चाहता हूं फर्स्ट कंडीशन क्या होती है। सुन, फर्स्ट कंडीशन होती है कॉन्जुगेट सिमेट्री की। कॉन्जुगेट सिमेट्री क्या होता है, अगर मैं दो एलिमेंट लूं और उस पर ये ऑपरेशन लगाऊं तो यार वो इसके बराबर हो जाना चाहिए। क्लियर है? यहां पे क्या होगा, बीटा आगे आ जाएगा। देखो अल्टीमेटली हमारे पास सिमेट्री प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर हम एक्स कोमा वाई लें तो यार ये हमारे पास y कोमा एक्स आ जाए, ये हमारे पास सिमेट्री होती है, राइट। पर चूंकि अगर हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स फील्ड आ रहा है तो उस वाले केस में कॉन्जुगेट आ जाना चाहिए, मतलब उस वाले केस में कॉन्जुगेट सिमेट्री हो जाती है, राइट। तो यार ये ध्यान देने की जरूरत है, अल्फा बीटा जो होगा वो बीटा अल्फा हो जाएगा, मतलब सिमेट्रिक हो जाएगा, और ऊपर हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसके ऊपर बार आ जाएगा, ये डिनोट करता है कॉन्जुगेट को, राइट। अगर बाई चांस हमारे पास ये फील्ड जो है ये रियल नंबर का है तो उस वाले केस में टेंशन लेने की जरूरत नहीं, कॉन्जुगेट नहीं लगाओगे तो फर्क नहीं पड़ेगा, राइट, क्योंकि रियल में हमारे पास कॉन्जुगेट वो का वही होता है, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। सेकंड प्रॉपर्टी होती है हमारे पास लीनियरिटी। ये क्या होती है student, A alpha plus B beta comma gamma is equal to, यहाँ पे हमारे पास ये आएगा ए अल्फा है, ये हमारे पास ए बार आ जाएगा alpha comma gamma plus B यहाँ पे बार आ जाएगा बीटा कोमा गामा हो जाएगा, राइट। थर्ड प्रॉपर्टी होती है हमारे पास यहाँ पे नॉन नेगेटिविटी। अगर मैं दो एलिमेंट लूं और उस पर ये ऑपरेशन लगाऊं और सेम एलिमेंट हो तो सुन इसका जो भी ऑपरेशन लगने के बाद जो वैल्यू आएगी वो हमेशा क्या होगी, जीरो और जीरो से बड़ी होगी, राइट। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर बात करूं यहाँ पे alpha comma alpha is greater than equal to zero, या फिर हम जीरो भी होगी, अगर जीरो कब होगी, जब अल्फा की वैल्यू क्या हो जाए, जीरो हो जाए। बाकी हमारे पास क्या होगी, जीरो से बड़ी होगी, राइट। ये हमारे पास थर्ड प्रॉपर्टी होती है which is known as a non negativity property. मैं आपके सामने एक दो एग्जांपल देता हूं, इससे आपको और भी कंसेप्ट क्लियर होगा कि यार एक्चुअली होता क्या है, राइट। देखिए अब बात करेंगे सुन एग्जांपल नंबर वन। हमारे पास एक vector space दे रखा है सी वन और सी, है ना, खुद कॉम्प्लेक्स नंबर पे कॉम्प्लेक्स के ऊपर vector space है, जहां पर फील्ड हमारे पास क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर है, इसका डायमेंशन एन होता है। यहाँ पे हमारे पास अल्फा हमने एलिमेंट लिया जो कि सी से आ रहा है, मतलब फील्ड से आ रहा है, राइट। और बीटा भी हमारे पास जो एलिमेंट है y one y two y n, ये भी हमारे पास कहां आ रहा है, सी से आ रहा है, राइट। तो हमारे पास इसका जो ऑपरेशन होगा Inner Product, वो इस तरह से हम डिफाइन करते हैं, राइट। अगर मैं इसको बताना चाहूं तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, अल्फा इंटू बीटा का कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज, या इसको हम ऐसा भी बोलते हैं alpha into beta theta, right. Conjugate का ट्रांसपोज अगर आपने पढ़ा होगा, हर्मिशन मैट्रिक्स को जब हम डिफाइन करते हैं तो वहां पे क्या करते हैं, कोई भी मैट्रिक्स जरिए उसका कॉन्जुगेट लेते हैं फिर उसका ट्रांसपोज लेते हैं, राइट। वो उसी टाइप का होता है, राइट। तो अगर मैं यहाँ पे अल्फा लूँ, देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अल्फा अगर हमारे पास लूँ यहाँ पे तो ये आएगा अल्फा हमारे पास, एक मिनट, अगर मैं इसका ऑपरेशन डिफाइन करूं, मान लीजिए अल्फा में दो एलिमेंट लिए मैंने, एक लिया x one and x two, right, और बीटा में मैंने दो एलिमेंट लिया वाई वन वाई टू, तो यार ये हमारे पास होगा y one bar and y two bar. चूंकि हमने कॉन्जुगेट लिया का ट्रांसपोज, पहले कॉन्जुगेट लिया फिर ट्रांसपोज, अब इसका प्रोडक्ट करें हम लोग, राइट। तो हम जानते हैं इसका प्रोडक्ट क्या होगा, x one y one bar plus x two y two bar आएगा, राइट। ये दो एलिमेंट का एग्जाम्पल लिया, ऐसे हमारे पास यहाँ पे एन एलिमेंट के लिए हो जाएगा ना, बीच में डैश डैश है ना, प्लीज करेक्ट है ना, this is dash dash, right, है ना, अप टू एन तक जाएगा।
अब बात करेंगे कि यार ये जो ऑपरेशन है क्या ये Inner Product है या नहीं है। तो यार ये तीन प्रॉपर्टी को क्या करना चाहिए, सेटिस्फाई करना चाहिए। सबसे पहली प्रॉपर्टी होती है कॉन्जुगेट सिमेट्री। कॉन्जुगेट सिमेट्री का मतलब ये होता है कि हमारे पास अगर मैं यहाँ पे ये लूं कि अगर हमारे पास यहाँ पे मैं अल्फा बीटा लूं यहाँ पे इस ऑपरेशन के लिए, तो हमारे पास क्या होना चाहिए यार, ये बीटा आगे आना चाहिए, ये अल्फा पीछे चला जाना चाहिए और ऊपर बाहर आ जाना चाहिए। अगर ये बराबर आ जाता है तो ये कॉन्जुगेट सिमेट्री हो जाती है। अब हमें ये अगर इसके बराबर प्रूव करना है तो सबसे पहले हम ये लेके चलेंगे, मतलब बीटा कोमा अल्फा का कॉन्जुगेट लेके चलेंगे, है ना। तो पहले बीटा कोमा अल्फा बताना चाहता हूं कि बीटा कोमा अल्फा कैसे लिखेंगे। देखो अल्फा बीटा ये रखा है, तो यार बीटा हमारे पास y है, तो जहां पर भी x1 y x2 x3 वहां पे y1 y2 y3 रख देंगे, और जहां पर y1 y2 y3 वहां पे क्या रख देंगे, x1 x2 x3 रख देंगे, राइट। हमारे पास बीटा अल्फा ये आ जाएगा, राइट, और ये आएगा y1 y2 y3 और पीछे x1 बार x2 बार ये आ जाएगा, राइट। अब हम क्या करते हैं स्टूडेंट, इसका कॉन्जुगेट लेते हैं। अगर मैं इसका कॉन्जुगेट लूं तो यार वापस ये इसके बराबर आ जाना चाहिए, अगर इसके बराबर आ जाएगा तो भैया काम खत्म आपका, राइट। तो यार वही करेंगे हम, क्या करेंगे स्टूडेंट, इसका हम कॉन्जुगेट लेंगे। अगर इसका हम कॉन्जुगेट लें तो यार कॉन्जुगेट अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, मैंने आपको भी प्रॉपर्टी बताई थी फर्स्ट पेज में, राइट। तो यार इसके ऊपर क्या है, हम जानते हैं कॉन्जुगेट का कॉन्जुगेट वापस खुद हो जाता है, कॉन्जुगेट का कॉन्जुगेट वापस, तो यार देख रहे हो यार वापस ये कहीं आ गया हमारे पास, राइट। तो यार ये हमारे पास बीटा कोमा अल्फा का कॉन्जुगेट किसके बराबर आ गया, अल्फा बीटा के बराबर, मतलब ये वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाई गई, मतलब यहाँ पे कॉन्जुगेट सिमेट्री तो सेटिस्फाई हो रही। अब बात करेंगे लीनियरिटी प्रॉपर्टी के बारे में कि यार लीनियरिटी हमारे पास सेटिस्फाई हो रही कि नहीं हो रही। तो यार लीनियरिटी में हम क्या करेंगे, सुन गामा लेंगे Z one Z two Z N तक, और हम यहाँ पे ये लेके चलेंगे। जब हम ये लेके चलते हैं, ध्यान दीजिए, हम यहाँ पे ये लेके चलते हैं A alpha plus B beta comma gamma ये लेके चलते हैं, तो हम जानते हैं यहाँ पे हमें ए आगे चाहिए, ये आएगा अल्फा कोमा गामा, और यहाँ पे हमारे पास बी आगे चाहिए और ये आएगा हमारे पास बीटा कोमा गामा। अगर हम ऐसा प्रूव कर दे तो हमारा काम खत्म है, राइट। तो इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो A alpha plus B beta, इसमें हम जानते हैं इसके एलिमेंट एक्स वन और इसके वाई वन टाइप के होते हैं, राइट। तो ये आएगा A X one B Y one, फिर ये आएगा A X two B Y two, ये और जो ये वाला गामा आएगा इसमें, इसमें कॉन्जुगेट लगेगा, राइट, है ना, कॉन्जुगेट लगेगा। सेकंड वाले ऑपरेशन में कॉन्जुगेट लगेगा, क्योंकि हमने ऑपरेशन डिफाइन किया था, आप देख सकते हैं इसमें ऑपरेशन डिफाइन किया था, जो सेकंड वाला होता है उसके एलिमेंट के ऊपर ऊपर कॉन्जुगेट लगता है, राइट, ये ध्यान देने की जरूरत है। तो यार जेड यहाँ पे जो गामा आएगा इसके जो एलिमेंट है जेड वन, इस पर कॉन्जुगेट लगेगा हमारे पास, राइट। अब इसको हम अंदर की तरफ मल्टीप्लाई कर दें, जब आप इसको अंदर की तरफ मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसा आ जाएगा। अब देखो स्टूडेंट, यहाँ पे ए आ रहा है, यहाँ पे ए आ रहा है, यहाँ पे ए आ रहा है, जहां जहां भी ए आ रहा है उसमें ए कॉमन ले लो, जहां जहां बी आ रहा है उसमें भी कॉमन। अब देखो यार ये हमारे पास वापस ये आ गया एक्स वन जेड वन का बार एक्स टू, तो यार ये alpha gamma alpha comma gamma type का हो गया, राइट। और यहाँ पे देखो फर्स्ट एलिमेंट किसका आ रहा है बीटा, एंड सेकंड एलिमेंट किसका आ रहा है गामा, तो ये बीटा गामा। तो देखो लीनियरिटी प्रॉपर्टी भी हमारे पास सेटिस्फाई हो गई, राइट। अब बात करेंगे नॉन नेगेटिविटी। नॉन नेगेटिविटी का मतलब होता है सेम एलिमेंट को हम लेते हैं, मतलब अल्फा कोमा अल्फा लेंगे, राइट। और अल्फा कोमा अल्फा तो फर्स्ट एलिमेंट भी अल्फा से आएगा, सेकंड एलिमेंट भी अल्फा आएगा, तो सेकंड एलिमेंट अल्फा से आएगा तो वो भी हमारे पास क्या होगा, फर्स्ट एलिमेंट ये होता है, सेकंड का कॉन्जुगेट होता है, राइट। तो यार एक्स वन का कॉन्जुगेट तो हम जानते हैं X one x one का कॉन्जुगेट हमारे पास क्या होता है, मॉड एक्स वन स्क्वायर होता है, मैंने फर्स्ट स्लाइड में आपको बताया था, राइट। इस टाइप से ये होता है। और हम जानते हैं किसी भी एलिमेंट का जो स्क्वायर होता है वो हमेशा क्या होता है, जीरो और जीरो से बड़ा होता है। तो यार ये हमारे पास क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पे नॉन नेगेटिव वाली कंडीशन भी क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि यार ये जो हमारे पास है ये हमारे पास क्या होगा स्टूडेंट, Inner Product डिफाइन होगा, राइट। अब ये Inner Product अगर इस vector space में डिफाइन हो जाए तो यार ये हमारे पास क्या हो जाता है, Inner Product Space हो जाता है, राइट। वो मैं आपको आगे समझाऊंगा। और स्टूडेंट नॉन नेगेटिविटी के अंदर एक कंसेप्ट और होता है कि अगर बाई चांस इसकी वैल्यू जीरो है तो फिर हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, सबके सब एक्स जीरो होंगे, मतलब अल्फा हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, जीरो होगा। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि या तो ये जीरो से बड़ा होगा या फिर जीरो के बराबर होगा, राइट। बात करते हैं एक और क्वेश्चन में कि अगर हमारे पास यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स की जगह अगर रियल हमारे पास फील्ड हो जाता है, राइट, मतलब R N over R type का हो जाता है, तो भैया अगर R N over R type का होगा तो हमारे पास जो ऑपरेशन होगा उसमें यहाँ पे कॉन्जुगेट नहीं लगेगा, क्लियर है, है ना, क्योंकि कॉन्जुगेट का कोई कंसेप्ट खत्म हो जाता है यहाँ पे, because complex में लगता है वो, राइट। सो ये आएगा X one Y one, X two Y two, X N Y N, ये हमारे पास Inner Product हो जाएगा। इसमें तीनों प्रॉपर्टी यहाँ पे क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी ना, ये हमारे पास Inner Product हो जाएगा। ओके, बात करेंगे एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे आर थ्री और आर है और हमारे पास ये बोला जा रहा है कि ये हमारे पास है और ये, तो इसके Inner Product की वैल्यू क्या होगी। तो यार हम जानते हैं, अभी मैंने आपको सामने बताया था कि जब भी ऐसा होता है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। वैसे आप चाहो तो इसको एलिमेंट वाइज मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको इससे कर दीजिए, इसको इससे कर दीजिए और जोड़ दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। या फिर अल्फा इंटू बीटा ट्रांसपोज कर दो, बात बराबर, राइट, ये भी आप कर सकते हो। तो अल्फा हमारे पास कितना है, वन वन एंड टू है और बीटा ट्रांसपोज हमारा क्या होगा, वन टू थ्री होगा। इसको आप मल्टीप्लाई कर दो, दिया आएगा हमारे पास वन, ये आएगा टू और ये आएगा हमारे पास सिक्स, तो हमारे पास क्या आएगा, इसका आंसर नाइन आ जाएगा, राइट। तो इस तरह से भी आप इसको यहाँ पे समझ सकते हो। इसमें एक और कंसेप्ट समझाना चाहता हूँ कि जब भी हमारे पास यहाँ पे vector space C N और आर सी है और अगर कोई स्केलर हमारे पास Inner Product में दे रखा है तो यार उसको अगर आप बाहर निकालना चाहते हो, राइट, तो ये हमारे पास ए अल्फा कोमा बीटा हो जाएगा। पर अगर बाई चांस ये बीटा जो स्केलर ये बीटा के साथ है तो यार ये जब हम बाहर निकालेंगे तो बाहर की तरफ निकालने पर ये क्या हो जाएगा, कॉन्जुगेट हो जाएगा, मतलब यहाँ पे ए बाहर हो जाएगा। ये आपको समझने की जरूरत है, क्लियर है। जैसे मान लीजिए ये हमारे पास वन वन टू दे रखा है, अगर यहाँ पे हमारे पास टू टू फोर होता, राइट, तो यार हमारे पास इसको हम टू को बाहर निकाल के हम इसको इससे मल्टीप्लाई मतलब two into alpha comma beta आ जाएगा हमारे पास, इस टाइप से Inner Product इस पर जाएगा, राइट। मतलब यहाँ पे हमारा जो आंसर आएगा वो अट्ठारह हो जाएगा, नौ इंटू दो अट्ठारह हो जाएगा, क्लियर। ये आपको समझने की जरूरत है। आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट, इसमें एक और एग्जांपल लेते हैं। अगर हमारे पास कोई भी vector space है ओवर सी, मतलब कॉम्प्लेक्स हमारे पास यहाँ पे फील्ड है, है ना, और यहाँ पे हमारे पास सभी कंटिन्यूअस कॉम्प्लेक्स वैल्यूड फंक्शन जो जीरो और वन में डिफाइन हो रही है वो सभी मैपिंग अगर हम लेते हैं तो यार वो हमारे पास vector space होता है इस आ, हमारे पास ऑपरेशन के तहत, राइट। मतलब अगर एफ टी जी टी हमारे पास यहाँ पे दो मैपिंग है तो zero to one F T और सेकंड वाले पे हमारे पास कॉन्जुगेट इंटू जी टी आ जाएगा और यहाँ पे हमारे पास तीनों की तीनों प्रॉपर्टी यहाँ पे क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी। पर यह ध्यान देने की जरूरत है कि हमारे पास ये कॉम्प्लेक्स वैल्यूड फंक्शन जो होंगे, all continuous complex valued function के लिए हमारे पास ये होता है। अगर यही हमारे पास रियल वैल्यूड फंक्शन हो जाता तो उस वाले केस में यहाँ पे कॉन्जुगेट हट जाएगा, कहानी वो की वही हो जाएगी। एग्जाम्पल को अपन प्रूव करके दिखा सकते हैं कि यार ये हमारे पास Inner Product होगा कि नहीं होगा। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी हमारे पास कॉन्जुगेट सिमेट्री होती है। यार कॉन्जुगेट सिमेट्री में टी जी टी है, तो अगर हम सिमेट्री लगाएंगे और चूंकि हमारे पास ये कॉम्प्लेक्स वैल्यूड फंक्शन है तो यार ये हमारे पास एफ टी और ये आएगा हमारे पास जी टी। अगर मैं यहाँ पे हमारे पास सिमेट्री वाली प्रॉपर्टी लगाऊं तो ये क्या होगा, इसमें ये जी टी आगे आ जाएगा, एफ टी हमारे पास यहाँ आ जाएगा, यार ऊपर हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। अगर ये बराबर ये आ जाता है तो हमारा काम खत्म है, राइट। तो वही हम यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले हम इसकी वैल्यू निकालेंगे, राइट। तो यार जी टी एफ टी का कॉन्जुगेट, राइट। सो सुन, इसका जो कॉन्जुगेट है हम इसको लिखेंगे तो हम, हम जानते हैं कि जो पहला वाला है उसके ऊपर ये सिंपल आता है और जो सेकंड वाला होता है उसके ऊपर कॉन्जुगेट आता है। इसको आगे पीछे लिख दिया, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पहले वाला सिंपल आता है, दूसरे वाले पे बार लगता है, पहले वाला सिंपल आता है, दूसरे पे बार लगता है, का बार, राइट, टोटल का बार, क्लियर है। अब ये कॉन्जुगेट अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट होगा तो इसके ऊपर आएगा और इसके ऊपर आएगा, और हम जानते हैं कॉन्जुगेट का कॉन्जुगेट जो होता है वो सिंपल हो जाता है और हम जानते हैं इसकी वैल्यू वापस इसके बराबर होती है, राइट। तो आप देख रहे हो इसका जो कॉन्जुगेट के वैल्यू जो है वो इसके बराबर आ रही है, है ना। तो यार इसका मतलब ये हमारे पास क्या हो जाएगा, Inner Product का फर्स्ट प्रॉपर्टी कॉन्जुगेट सिमेट्री क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी, राइट। अब बात करते हैं इसमें लीनियरिटी प्रॉपर्टी की, लीनियरिटी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही कि नहीं हो रही। सो लीनियरिटी प्रॉपर्टी में हम यहाँ पे क्या करेंगे, F T G T H T, हमने यहाँ पे तीन फंक्शन लिए और हम यहाँ पे लीनियरिटी प्रॉपर्टी में हम जानते हैं A alpha plus B beta comma, यहाँ पे ये एच है, please corrected, this is H, है ना। तो हम जानते हैं यहाँ पे कि हमारे पास क्या हो जाएगा इसमें ए अल्फा मतलब अल्फा एफ प्लस, एक्चुअली होता है क्या मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी हमारे पास फंक्शन जैसे एफ एंड जी लिया था तो यार हमारे पास यहाँ पे क्या होता है जीरो वन और एफ और ये जी बार इंटू डी टी हो जाता है, राइट। तो यार ये हमारे पास एफ की तरह बिहेव करेगा और ये हमारे पास जी की तरह बिहेव करेगा, राइट। तो ये एफ पूरा का पूरा यहाँ आ जाएगा और ये जी जो होगा मतलब इसके ऊपर बार लग जाएगा, राइट, है ना। ये समझने की जरूरत है। अभी एच बार अंदर की तरफ आएगा, राइट। तो यार ये एच बार अंदर की तरफ आएगा तो एफ इंटू एच बार हो जाएगा और जी इंटू एच बार और इसमें अल्फा, अभी अल्फा को हम बाहर निकाल सकते हैं, है ना, और यहाँ पे हम बीटा को बाहर निकाल सकते हैं और जिसे अल्फा को बाहर निकालेंगे तो इसमें F into G, F into H bar, right. तो एफ इंटू एच बार तो होगा एफ एच के बराबर हो जाएगा और G into H bar, G into H bar तो हमारे पास G into G comma H के बराबर हो जाएगा, राइट। तो ये हमारे पास लीनियर प्रॉपर्टी क्या होगी, सेटिस्फाई होगी। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखेंगे इसमें नॉन नेगेटिविटी। नॉन नेगेटिविटी हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, इसमें नॉन नेगेटिव प्रॉपर्टी में हमारे पास एफ और एफ लेंगे और इसकी वैल्यू निकालें तो इसकी वैल्यू जीरो और जीरो से बड़ी होनी चाहिए, राइट। तो जब हम एफ एफ लेंगे तो फर्स्ट तो ये आ जाएगा और सेकंड में इसका कॉन्जुगेट आ जाएगा, राइट। हम जानते हैं एफ और एफ का कॉन्जुगेट, तो यार हमारे पास मॉड ऑफ स्क्वायर हो जाएगा, राइट, है ना। ये हमारे पास क्या आएगा, by the property we know that, इसमें हम जानते हैं प्रॉपर्टी की अगर हमारे पास जेड दे रखा है, राइट, और ये जेड बार है तो हमारे पास ये मॉड जेड का स्क्वायर होगा, राइट। ऐसे हमारे पास एफ और एफ बार है तो यार ये हमारे पास मॉड एफ का स्क्वायर हो जाएगा। हम जानते हैं किसी का भी स्क्वायर जो होता है वो हमेशा क्या होता है, इसमें पॉजिटिव होता है, राइट। तो समझने की जरूरत है। यहाँ पर हमारे पास क्या आएगा, मॉड एफ स्क्वायर आ जाएगा, हम जानते हैं जीरो और जीरो से बड़ा होगा, राइट। अब बताना चाहता हूँ कि जीरो और जीरो से बड़ा होगा, अगर बाई चांस की वैल्यू जीरो होती है इसका मतलब एफ हमारे पास क्या होगा, जीरो होगा। मतलब इसकी वैल्यू जीरो तभी होगी जब फंक्शन हमारे पास क्या होगा, जीरो होगा, राइट। तो ये हमारे पास हो गई। Hence the product defined above in the inner product space, है ना। एक्चुअली हमारे पास क्या होता है, जो भी हमारे पास प्रोडक्ट दे रखा है वो यहाँ पे तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करता है, तो वो हमारे पास Inner Product होता है। और वो we over सी जो हमारे पास vector space हो रहा है उस पर अगर उस प्रोडक्ट को डिफाइन कर देते हैं तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा सुन, Inner Product Space हो जाएगा। तो ये आपको समझने की जरूरत है, right. So not note that V R is the real valued हमारे पास कंटिन्यूअस फंक्शन दे रखा है ऑन जीरो वन, तो उस वाले केस में सेकंड पे हमारे पास यहाँ पे कॉन्जुगेट नहीं आएगा, जो मैं आपको बता चुका हूं। और ये भी हमारे पास सबकी सब तीनों प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है। और ये अगर हम इस वी और आर पे लगाते हैं तो यार ये हमारे पास क्या होता है, Inner Product Space बनता है। सो इसमें मैं Inner Product की डेफिनेशन बता, बताना चाहता हूं। सो बात करेंगे Inner Product Space की डेफिनेशन की बात, तो ये होती क्या, a non empty set V is equipped with the inner product is called inner product space. कोई भी अगर हमारे पास यहाँ पे vector space Inner Product जो हमारे पास है उसके साथ इक्विप्ड होता है, मतलब वो तीनों प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है, तो यार वो हमारे पास क्या होता है, Inner Product Space होता है। मतलब ये मान लीजिए हमारे पास R N over R vector space है, right, R N over R हमारे पास vector space है और ये vector space की सभी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई तो vector space होता ही है। और अगर मैं साथ में यहाँ पे ऑपरेशन लगा दूं, मतलब ये हमारे पास जो प्रोडक्ट है, है ना, ये ये तीनों प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर देता है, मतलब हमारे पास सिमेट्री वाली प्रॉपर्टी है, लीनियरिटी वाली है एंड नॉन नेगेटिव वाली सेटिस्फाई कर देता है इस वेक्टर रियल मतलब फील्ड पे। तो यार ये हमारे पास जो सेट होगा ये हमारे पास क्या होगा, Inner Product Space कहलाता है, राइट, है ना। सो जैसे एग्जांपल लेते हैं, let V be the vector space of all continuous real valued function, right, है ना, continuous real valued function on zero one. Then आपसे पूछा जाए कि एक्स एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी। इसमें मैं बताना चाहता हूं कि जब भी हमारे पास यहाँ पे एफ कोमा जी होता है और अगर हमारे पास ये रियल वैल्यूड कंटिन्यूस फंक्शन है तो यार ये जीरो टू वन आ जाता है और ये f into g into into d t हो जाता है। अगर बाई चांस एक कॉम्प्लेक्स पे होता तो यहाँ पे जी बार आ जाता, राइट। खैर अभी कॉम्प्लेक्स नहीं है तो हमारे पास यहाँ पे रियल ही आएगा, क्लियर है, ठीक है। तो ये आपको समझने की जरूरत है। तो हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है सुन, हमारे पास यहाँ पे दो फंक्शन दे रखे हैं, एक हमारे पास x दे रखा है, दूसरा हमारे पास एक्स स्क्वायर दे रखा है और आपको इसकी वैल्यू पूछी जा रही है। तो हम जानते हैं ये x and x square d x आ जाएगा, क्लियर, क्योंकि फंक्शन x का है तो डी एक्स के x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हो जाएगा, राइट। सो जीरो टू वन ये आएगा एक्स क्यूब डी एक्स, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो यार एक्स पावर फोर अपॉन फोर आएगा, इसमें इसकी वैल्यू हमारे पास जीरो टू वन में वन बाय फोर हो जाएगी। यार ये इसकी आ, इसका हमारे पास क्या होता है, आंसर होता है, क्लियर। ये आपको समझने की जरूरत है। इसमें मैं आपको चाहता हूं कि आ, ये वाले क्वेश्चन का जो आंसर है आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देना है, और जो मैंने कंसेप्ट बताया उस कंसेप्ट से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लग रहे हैं, प्लीज आप ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। कि आपसे ये बोला जा रहा है कि हमारे पास रियल वैल्यूड कंटिन्यूअस फंक्शन का मैपिंग है जो vector space पे डिफाइन है वी और आर पे, तो आपसे पूछा जा रहा है कि इसकी वैल्यू क्या होगी, राइट। तो यहाँ पे चार ऑप्शंस दे रखे हैं, तो आपको इसका आंसर मुझे बताना है। सो स्टूडेंट मैंने आपको बताया यहाँ पे कि जो vector space का कंसेप्ट है Inner Product में वो क्या है और Inner Product Space क्या होता है वो मैंने आपको बताया। मुझे लगता है आपका जो मैंने आपको बताया वो आपको बहुत अच्छा समझ में आया होगा। इसमें यहाँ पे जाके मेरे Liner Algebra के जितने भी वीडियोस है वो आप देख सकते हैं। यहाँ जाके मेरा जो नया चैनल है इस पर शॉर्ट ट्रिक्स मैं काफी अपलोड कर रहा हूँ, वो आप जाके देख सकते हैं। सुनिए यहाँ जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और लास्ट में कमेंट करके जरूर बताइए कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे। धन्यवाद।